नमस्कार दोस्तों आपका हमारी चाइनल बंदना की रहसुई में स्वागत है आज हम बनाएंगे आम की चटनी आम का चटनी बहुत ही स्वादिश्ट लगता है और बहुत ही यम्मी लगता है आप इससे रोटी पूडी पराठा के साथ भी खाएए दाल चावल के साथ देखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में उतना ही स्वादिश्ट है तेसी किस तरह से हम बनाएं हैं आए देखते हैं और इसकी सामगरी भी देख लेते हैं जटपट बनने वाला आपकम समय में आम की चटनी तो आम का चटनी बनाने के लिए हमें यहां पे इसे भी खराब नहीं होता है तो यहां पे हम आम लिए हैं और इसे छिल के अच्छी तरह से बारिक काट लेंगे क्योंकि आम को पिसने में अगर आप बारिक अच्छे से नहीं काटेंगे तो यहां पे हम क्या-क्या लिए थे वो भी दिखा देते हैं तो अध्रक कट्टुक में लेकिन अगर गाओं में लोग हैं और इसे सिल्वट्टे पर बना के खाएं तो यह चट्नी में बोलते हैं ना चार चांद लग जाएगी इतना स्वादिश्ट लगता है लेकिन हम लोग के पास सिल्वट्टा नहीं है तो हम तो इसे मिक्सर में ही बनाएंगे और यहां पर हम आम को छिलके काट लियें यह देखने में लग रहा है कि पका आम है लेकिन यह कच्चा है और यह हलका हलका पीला हो गया है कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है इसका चट्नी और भी अच्छा लगेगा लेकिन यह मीठा आम बिल्कुल नहीं है खट्टा ही है चाहिए कि में लालमिर्स डालना है और धनिया डाल देते हैं और थोड़ा सा हम पानी का इस्तमाल करेंगे और लीजी जट पट यह चट्नी बन जाएगी आप इसे किसी भी चीज के साथ खाईए स्वाधिष्ट चट्नी बनके रेडी तो यहां पर हम आपको पिसके भी दिखा देते है और इस चट्नी को आप जरूर बनाईए और खा के जरूर बताईएगा कि यह चट्नी आप लोगों को कैसी लगे अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करिए सब्सक्राइब करिए तो यहां पर चट्नी बनके बिल्कुल रेडी हो गई है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करिए सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को तो चलिए फिर मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवास दोस्तों